यूपी सरकार के औद्योगिक मंत्री सतीश महाना ने R9TV से खास बातचीत में कहा कि सरकार ने शहीदों का पूरा ख्याल रखा है। अगर किसी को कोई भी शिकायत है कि वो सरकार के संज्ञान में लाए, यूपी सरकार ही नहीं बल्कि पूरा देश शहीदों को नमन करता है।
यूपी सरकार के औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना हमारे साथ है। सर, बजट सत्र यूपी का चल रहा है, लेकिन विपक्ष लगातार हंगामा।
देखिए, विपक्ष के पास कोई मुद्दे नहीं है, वो चर्चा नहीं करना चाहते। विधानसभा का सत्र होता है डिबेट के लिए और ये अवसर होता है अपोजिशन को सरकार की कमियां बताने के लिए और सरकार को अपनी नीतियां और अपने द्वारा किए गए काम बताने के लिए। दोनों के लिए एक लोकतांत्रिक महत्वपूर्ण कॉन्स्टिट्यूशनल प्लेटफॉर्म है। जिस समय विपक्ष के पास कुछ कहने को है नहीं तो केवल वो हंगामा ही तो करेंगे ना। सरकार किसी भी विषय के ऊपर खुलकर चर्चा करने के लिए तैयार है, लेकिन वो चर्चा इसलिए नहीं करना चाहते हैं कि उनके पास कोई विषय नहीं है सरकार के खिलाफ कहने को। तो इससे प्रमाणित होता है कि विपक्ष जो जनता के बीच में अपना जनाधार खो चुका है, वो विधानसभा के अंदर जो अपना जनाधार खो चुका है वो चर्चा नहीं करना चाहता।
सर, लेकिन एक बड़ा सवाल ये भी उठता है कि कल पुलवामा शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई, यूपी में कई ऐसे शहीद हैं जिनकी लगातार मांग उठी कि सरकार ने जो वायदे किए थे, काफ़ी कुछ वायदे जो है वो राज्य सरकार की तरफ से पूरे नहीं किए गए।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। मैं इस बात को सहमत हूँ। अगर किसी स्थान पर कोई बात आती है तो अगर संज्ञान में लाई जाएगी तो सरकार उसको देखेगी। दुर्भाग्य से मैं इस बात को कहता हूँ, दुर्भाग्य से अगर कोई हमारे वीर सैनिक जवान शहीद हुए हैं तो उनकी शहादत को किसी भी सुविधा के साथ नहीं जोड़ा जा सकता। उनकी शहादत देश के लिए बहुत बड़े गर्व की बात है और पूरा देश उनके ऊपर गर्व करता है। लेकिन।
बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे सतीश महाना जो साफ तौर पर कह रहे थे कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है इसलिए हंगामा कर रहा है। जहां तक शहीदों की बात है, खुद वो नमन करते हैं और अगर उनके साथ कोई भी जातीयता नजर आती है तो उसका जल्द समाधान होगा। कैमरामैन राहुल के साथ Amit Dubey, R9TV, Delhi.